नमस्कार, जय जोहार, मैं कोमल साहू स्वागत करता हूं आप सभी का Competition Community के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में, जहां पर आज हमारे चर्चा का, हमारे मंथन का एक विषय है जिसे हम क्या बोल रहे हैं, छत्तीसगढ़ में जनजाति विवाह, जनजाति पर्व तथा परंपरागत कार्य। अगर आप ये वीडियो का इंपॉर्टेंस, इसका महत्व समझने वाले हैं तो मैं आपको एक चीज बता देना चाहता हूं। अगर छत्तीसगढ़ पी एस सी या छत्तीसगढ़ व्यापम अगर कोई भी राज्य में आयोजित होने वाले परीक्षाओं का आयोजन करता है, अगर उसमें छत्तीसगढ़ जनजाति से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, आप सोचो कि अगर आपको दस प्रश्न आएगा तो इन जो तीन टॉपिक देखोगे वहां से आपको पांच छह प्रश्न आपको देखने के मिलते हैं। इसीलिए ये जो टॉपिक है आपके लिए अति महत्वपूर्ण होने वाला है। तो बिना किसी विलंब के, बिना किसी देर के प्रारंभ करते हैं, श्री गणेश करते हैं आज के इस वीडियो का, जिसे हम बोल रहे हैं क्या, छत्तीसगढ़ में जनजाति विवाह पर्व एवं परंपरागत कार्य। क्लियर। पहला प्रश्न देखते हैं भाई। पहला प्रश्न आपको क्या बोल रहा है, निम्न में सुमेलित नहीं है। इससे पहले आप क्या क्या पढ़े थे, लोक गाथा पढ़े थे, जनजाति नृत्य पढ़े थे, सब एक दूसरे के साथ बढ़िया नाच कूद लिए थे। अब क्या हुआ, एक दूसरे के साथ हम ककसार नृत्य भी किए थे। क्या ककसार नृत्य में क्या बताया था कि जो लड़के होते हैं अपने जीवन संगनी को प्रभावित करते हैं, और अगर कोई लड़की उससे इंप्रेस हो गई तो विवाह कर लेती है। अब विवाह का पद्धति देखते हैं कि हमारे पास विवाह कैसे होता है। सबसे पहले लिखा है क्रय क्रय विवाह, तो बोल रहा है निम्न में सुमेलित नहीं है, मतलब आपको ये ढूंढना पड़ेगा कि इसमें गलत क्या है। क्रय विवाह, क्रय विवाह को ही क्या बोलते हैं, पारिंधन। तो आपको याद रखना पारिंधन, इसी को आपको क्या बोलते हैं, विनिमय। तो आपको याद रखना विनिमय आपका विवाह भी बोलते हैं इसी को, ठीक है जी। इसमें खरीद दे रहे हैं, तो जैसे हनी सिंह का गाना था ना, है घर है पैसा है गाड़ी, दो जोड़ों में लड़की भेजो लड़की हुई हमारी, बिल्कुल वैसी वाली बात बोल रहा है। इसमें जो लड़का है उसके पास अति इफरात पैसा है। अब वो जा रहा है अपने ससुर को क्या दे रहा है, मरत ले पैसा दे रहा है, तोला जितना पैसा चाहिए बता, मोला तो लड़की चाहिए, बात खत्म। क्लियर जी। तो अगर ऐसा कंसेप्ट है, अगर लड़के के पास क्या इफराद पैसा है और अगर क्या करता है लड़की को वो पैसा देके वधु मूल्य, आपको ये वर्ड प्रयोग करेगा वधु मूल्य, वधु मूल्य चुकाकर अगर क्या कर रहा है वो विवाह कर रहा है, तब उसी को क्या बोलते हैं, क्रय विवाह बोलते हैं, उसी को विनिमय विवाह बोलते हैं, उसी को पारिंधन विवाह बोलते हैं। क्लियर जी। आगे <clears throat> अगला बोल रहा है क्या, सेवा विवाह। ये सेवा विवाह आप देख चुके हो, इसी सेवा विवाह को चरघिया भी बोलते हैं। तो आपको याद रखना क्या, सेवा विवाह, चरघिया विवाह, इसी को बोलते हैं लमसेना। ये आप लमसेना के लिए आपको मालामाल वीकली पिक्चर याद आएगा, और मालामाल वीकली में रहता है कौन आपके लिए, रितेश देशमुख। जैसे मैं इंजीनियर हूँ और मेरे जैसे बहुत सारे इंजीनियर होंगे, और बहुत सारे में बहुत सारे इंजीनियर जो होते हैं फर्जी होते हैं, मतलब काम करेंगे पंद्रह हजार का, वो बताएंगे पचास हजार। अपने लड़की देखने के लिए गया, वो बोल दिया मैं पचास हजार कमाता हूँ।
प्रोफेशन देख के आदमी नहीं जान पाता है कि सही में इतना पैसा कमाता होगा कि नहीं कमाता होगा करके। तब क्या होते हैं, आए बाएं आपके झूठे कस्मे वादे खाए जाते हैं और इस झूठे कस्मे वादे के चक्कर में आदमी पर्सनालिटी देख के अपनी लड़की दे दे। लेकिन कुछ जो ससुर होते हैं जबरदस्त होते, जैसे बोला जाता है ना हाथी लेने के पहले उसको पालना पड़ता है। तब क्या बोलेगी, अच्छा तो पचास हजार सैलरी है, ओके, तब एक काम कर, ते पहली मोर <coughs> घर में आ और ये ये तोड़ जगह है। अब भाई खर्चा है, बोल रहे हो मेरे पास कार है, तो कार को मेंटेन भी तो करोगे। तब क्या होता है, एक निश्चित समय अवधि तक, जैसे उसमें रितेश देशमुख क्या होता है, पैसा नहीं चुका पाता, तब क्या करता है, लड़की के घर में जाता है कि निश्चित अवधि तक वो काम करेगा। उसके बाद अगर उसका फादर कन्विंस हो जाएगा कि हाँ भैया इतना कस्मे वादे खाया है, इतना कर्मठ आदमी है और अगर मेरी बेटी को ये खुश रख सकता है, अगर ऐसा एक विवाह होता है, उसी विवाह को क्या बोलते हैं, लमसेना विवाह। मतलब एक निश्चित समय अवधि तक लड़का जो है, वर जो है, वधू के घर जाके क्या करता है, कार्य करता है। तत्पश्चात अगर उसका जो फादर है, उसका पिता जो है, अगर सहमति दे दे, तब ऐसा अगर विवाह होता है उसी क्या बोलते हैं, लमसेना। तो आपको याद रखना है सेवा, आपको याद रखना है सेना। क्लियर जी? तो आपको याद रखना है लमसेना विवाह, सेवा विवाह वही होता है। उसके बाद हो रहा है क्या, अपहरण विवाह। अपहरण विवाह में <coughs> बिल्कुल ऐसा बात है जैसे कुछ लोग एकदम गुंडागर्दी वाले रहते, मोला अगर ये सामान चाहिए मतलब चाहिए, कोनो हालत में चाहिए। तो ऐसे कुछ जो क्या होते हैं असामाजिक प्रवृत्ति के लोग होते हैं, वो करते हैं पाइसेतुर विवाह। मतलब अगर लड़की बोल रही मैं इससे शादी नहीं करूंगी, लेकिन लड़का जबरदस्ती बोल रहा है मोला शादी करना है तो एकरे से करना है। तो अगर ऐसे पाने के लिए आतुर, आतुर देखो पाने के लिए पाए, तो पाने के लिए क्या है, आतुर है, तो आपको याद रखना है पाने के लिए आतुर, तो उसी को बोलते हैं क्या, पायसेतुर। इसी को अपहरण विवाह बोलते हैं। एक काइंड ऑफ राक्षस विवाह है। अगर आपको राक्षस विवाह पूछे, आपको अपहरण विवाह बोले, आपको लगाना है क्या, पायसेतुर। क्लियर जी? उसके बाद बोल रहा है गंधर्व विवाह। गंधर्व विवाह में इधर दिया आपके लिए क्या, विधवा पुनर्विवाह। तो ये जो विधवा पुनर्विवाह है ये आपके लिए गलत आंसर है। तो इसमें क्या पूछा था, निम्न में सुमेलित नहीं है, तो सुमेलित नहीं है। गंधर्व विवाह का एक प्रकार होता है उड़रिया। जैसे बचपन में खेलते थे ना, कौवा उड़, चिड़ई उड़, फलाना उड़, ढेकाना उड़, रिया उड़।
रिया उड़ गई, मतलब अगर भाग के शादी करेंगे तो ऐसे विवाह को बोलते हैं उड़रिया विवाह। और उड़रिया विवाह जो होता है वो क्या होता है? गंधर्व विवाह का एक प्रकार होता है। आप देखो विधवा पुनर्विवाह, <coughs> यहां से भी प्रश्न पूछा गया, मैं पहले ही बता दे रहा हूं भैया, मोरो तबीयत बहुत अच्छा है ऐसे करके बात नहीं है, एती तेती घूमना है, सुबह से लेकर रात तक क्लास लेना है, पानी दस जगह चेंज हुआ थे, घर में जाबे ता, रूम में जाबे ता, ट्यूशन में आबे ता, सब जगह के, कोनो मेर गरम पानी, कोनो मेर मरे जियल ठंडा पानी, कोनो में ठंडा पानी, पूरा गला बैंड बज गए। क्लियर? आगे चले क्या? आगे चलना है विधवा पुनर्विवाह। तो ये जो विधवा पुनर्विवाह होता है, यहां से आपको प्रश्न पूछता है, इसको बोलते हैं चूरी पहिरई। पहिरई बोलते हैं ना, दोबारा चूरी पहिरई से, तो चूरी पहिरई बोलते हैं, इसी को बोलते हैं हल्दी पानी, इसी को बोलते हैं क्या? हल्दी पानी विवाह। तो आपको यहां से छह सात प्रकार के प्रश्न बन रहे, तो आपके लिए आंसर तो गंधर्व विवाह हो गया था, लेकिन गंधर्व जो विवाह होता है उसको बोलते हैं उड़रिया विवाह। क्लियर जी? ये विधवा पुनर्विवाह को बोलते हैं चूरी पहरई, या इसी को बोलते हैं क्या? हल्दी पानी। ये दोनों प्रश्न आया हुआ है। क्लियर जी? आपको चीजों को बहुत ध्यान से, बहुत धीरे धीरे डील करना है। क्लियर? आगे चले क्या? <clears throat> देखिए अगला बोल रहा है निम्न में से सुमेलित नहीं है, मतलब इसमें फिर तीन प्रश्न का जो जवाब है वो सही है और चौथा आपके लिए गलत है। क्लियर जी? सबसे पहले क्या बोल रहा है? ढुकू विवाह। तो ये जो ढुकू विवाह और आपके लिए जो भगेली विवाह है, ये दोनों आपके लिए क्या है? हट विवाह है। हट विवाह मतलब एक जन आदमी हट कर रहा है, मोला ये चाहिए मतलब चाहिए, चाहे वो लड़का हो सकता है या लड़की। लेकिन अगर जनजातियों में हट विवाह होता है तो इसमें अगर लड़की जीत कर रही है, किसके साथ? लड़के के साथ विवाह करे, और जबरदस्ती है भैया, लड़के कोई मन नहीं है कि मेरे को उससे शादी करना है, लेकिन अगर लड़की लड़के के घर में जाके बैठ जाएगी मेरे को तो इसी लड़के के साथ शादी करना है, तो अगर ऐसा विवाह होता है तो उसको बोला जाता है हट विवाह। क्लियर जी? आप अगर विवाह का प्र, का प्रकार देखें, देखिए अब आप थोड़ा बता ही देता हूँ विवाह। विवाह अगर देखोगे <coughs> तो आपके लिए तीन चार प्रकार के विवाह होते हैं। सबसे पहला विवाह होता है सामान्य विवाह। क्लियर जी? अभी आप पीछे देखे थे। उसके बाद क्या आता है आपके लिए? गंधर्व विवाह। ठीक है, इसी में आता है आपके लिए हट विवाह, और आपके लिए आता है क्या? जनजाति विवाह। तो अभी हम लोग देख रहे हैं हट विवाह, गंधर्व विवाह देख चुके हैं, अब देख रहे हैं हट विवाह। ढुकू, आप ये समझना कि कोई चीज ढूलेगा, ढूलेगा मतलब कैसे, जैसे सिक्का लिए और सिक्का ढुलाए तो जो राउंड राउंड करता है उसी को बोलते हैं छत्तीसगढ़ी में ढूलना। तो कोई चीज ढुलता कब है जी, जब वो क्या रहे ऊंचाई में, और ऊंचाई में आपके लिए क्या रहता है, पहाड़। तो आपको याद रखना पहाड़ी कोरवा, अगर पहाड़ी कोरवा जो जनजाति की अगर लड़कियां किसी लड़के को बोले कि मैं इसी से शादी करूंगी, इसी से विवाह करूंगी, और वो शादी होने के पहले उसी घर में जाकर रहना चालू कर देती है कि मैं फलाना घर के बहू हरा, तब ऐसे विवाह को क्या बोलते हैं, ढुकू विवाह। क्लियर जी, याद रखना आपको। दूसरा विवाह भगेली। <clears throat> मान लो आप किसी भगाक शादी कर रहे हो, करहु ऐसे नहीं बोला तो भैया, मान लो कोई करता है तो, और मान लो भगाक शादी नहीं कर रहे हो, इधर उधर चलोगे तो आप भागते किससे हो भाई, गोड़ के सहायता से। तो आपको याद रखना अगर गोड़ जनजाति में अगर कोई लड़की बलपूर्वक अपने मन से किसी लड़के के घर जाके रह रही है तो अगर ऐसे विवाह को क्या बोलते हैं, भगेली विवाह। तो याद रखना गोड़ एक जनजाति है, उसमें जो लड़की है वो अगर लड़के घर के घर जाके क्या कर रही है, बलपूर्वक रह रही है कि उसकी बहू है, तो ऐसे हट विवाह को क्या बोलते हैं, भगेली विवाह। क्लियर जी। <clears throat> याद रखना आपके लिए गुरावट विवाह। ये जो गुरावट विवाह क्या चीज होता है समझिए थोड़ा सा। गुरावट विवाह क्या चीज है, जैसे एक घर में आप शादी करने के लिए दो जन, एक लड़का है एक लड़की है, और आप किसी घर क्या गए <clears throat> लड़की या लड़का देखने के लिए गए, तो आप इमेजिन करो कि एक क्या है, लड़का है, ठीक है जी, और दूसरी क्या है, लड़की है। अब ये लड़का अपने लिए क्या लड़की देखने के लिए गया, अब ये जो लड़की है इसका भी भाई निकल गया, ठीक है, तो इसकी शादी अगर इससे हो जाए और इसका जो भाई है वो इससे शादी कर ले, तो अगर ऐसा विवाह हो रहा है कि एक घर में लड़का लड़की है, जैसे आप इमेजिन करो मुझे, मेरे फादर है, ठीक है जी, और इधर मेरी बुआ भी रहेगी, तो मेरे फादर मान लो मेरी मम्मी को देखने के लिए गए और मेरी मम्मी को पसंद कर लिए, उसके बाद मेरे मामा जी, तो मेरी बुआ हो गई मेरी मामी, क्लियर। तो अगर घर में ऐसे वर वधू का अगर अदला बदली होता है तो ऐसे ही विवाह को हम लोग क्या बोलते हैं, गुरावट विवाह। क्लियर जी, तो ये होता है गुरावट विवाह। उसके बाद लिखा है पोटा, तो उसके बाद इधर लिखा है क्या आपके लिए, कोरकू। बेसिकली ये जो पोटा विवाह होता है ये किसमें होता है भाई आपके लिए, गोड़ जनजाति में। मतलब आपके लिए ये आंसर गलत है, लेकिन इसमें पूछा क्या है, निम्न में सुमेलित नहीं है। तो जो पोटा विवाह होता है वो किसमें होता है, गोड़ में होता है। क्लियर जी। और आपके जो कोरकू होता है <coughs> इसमें होता है पाटो, तो आपको याद रखना पाटो विवाह।
तो ये जो पाटो विवाह होता है ये किसमें होता है? कोरकू में। अभी अलग अलग चीज है, ये होता है पोटा और ये होता है पाटो। क्लियर जी? आपको चीजों को एकदम ध्यान से देख के चलना है। अब दोनों को भी बता रहा हूं। ये पोटा क्या होता है? पोटा में क्या होता है, अगर कोई विवाहित स्त्री है, ठीक है जी, कोई विवाहित महिला है, कोई विवाहित जनजाति महिला है, और वो अगर किसी अमीर व्यक्ति के साथ, कंडीशन है भाई, ठीक है, अमीर व्यक्ति के साथ क्या करे, <clears throat> भाग जाए, तब क्या बोलेंगे उसी को? पोटा। ठीक है जी। अब मान लो पाटो, निपटा दिए सीधा उसको, ठीक है, मतलब अगर क्या हो रहा है इस सॉरी सॉरी इसमें क्या हो रहा है आपके लिए जो पोटा, अगर किसी अमीर व्यक्ति के साथ, पाटो, इसमें क्या हो रहा है किसी भी व्यक्ति के साथ, अमीर व्यक्ति का कंसेप्ट नहीं है भाई, किसी भी व्यक्ति के साथ अगर वो भाग जा रहे हैं तब इसी क्या बोल रहे हैं, कोरकू। मैं भाई कोई जनजाति का होगा तो किसी के ऊपर टिप्पणी नहीं कर रहा हूं, अगर ऐसा है तो मैं पहले क्षमा मांग ले रहा हूं, लेकिन ये मेरा पढ़ाने का स्टाइल है और मेरा एक ही उद्देश्य है, अगर आप तैयारी कर रहे हो तो आपको चीजें याद होनी चाहिए। क्लियर जी? आगे बढ़े क्या, अगला याद रखना है हमको, अगला, ठीक है जी, सरहुल जनजाति पर्व मुख्य रूप से किस जनजाति से संबंधित है? बहुत आसान है, मैं आपको बताया हूं क्योंकि मैं पढ़ाया हूं आपको जनजाति नृत्य। जब आपको जनजाति नृत्य पढ़ाया था तब मैं आपको बताया था, तो आपको क्या बोला था, ऊ की मात्रा आपको याद रखना है, आपको याद रखना है क्या, ऊ की मात्रा, तो ये ऊ और ये ऊ, तो आपको याद रखना सरहुल जनजाति जो है, सॉरी सरहुल जो जनजाति पर्व है आपके लिए <coughs> उरांव जनजाति के द्वारा क्या किया जाता है, मनाया जाता है। अब इसके ऊपर एक परिचर्चा कर लेते हैं, ठीक है भाई, यहाँ से आपको प्रश्न बनते हैं। सबसे पहले तो आपको याद रखना ये चैत्र माह में मनाया जाता है, ठीक है जी, जब आपको क्या होगा, नया वाला कैलेंडर स्टार्ट होगा, ठीक है जी, आपके लिए नौ वर्ष की शुभकामनाओं के साथ ये आपके लिए पर्व मनाया जाएगा, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, सरहुल पर्व। इसको किसके द्वारा मनाया जाता है, उरांव जनजाति के द्वारा। कब मनाया जाता है ये प्रश्न भी पूछता है, तो आपको साल का वृक्ष होता है, साल के वृक्ष में फूल लगने के समय, ठीक है जी, साल वृक्ष होता है उसमें फूल लगने के समय, ठीक है जी, किसकी पूजा की जाती है, तो आपको याद रखना सरना एक माता होती है, सरना देवी, उसकी पूजा की जाती है। अब देखिए ये बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको मेंस में इसको पूछ सकता है, पहले से बता दे रहा हूं, क्लियर। इसमें क्या होता है, सूर्यदेव होते हैं, सूर्यदेव होते हैं, और सूर्यदेव का प्रतीक होता है, उसी को बोलते हैं इन लोग क्या, धर्मेश। जो उरांव जनजाति है उसी क्या बोलते हैं, धर्मेश। और ये धर्मेश के या सूर्यदेव के रूप में इन लोग क्या लेते हैं, काला मुर्गा, <clears throat> क्या लेते हैं? काला मुर्गा। ये काला मुर्गा का जो विवाह है ना, ये करते हैं किसके साथ? धरती माता के साथ। अब आप चीजों को समझिए, इस साइड है आपके लिए पूरा पृथ्वी, इस साइड है धरती माता, ऊपर से आ रहे हैं सूर्यदेव। तो दोनों का प्रतीकात्मक रूप से क्या करते हैं? विवाह कराते हैं। अगर जनजाति है, अगर वो जीवन है तो जीवन किससे? सूर्य से। और अगर जनजाति है तो खेती कहाँ करेगा जी? वो जमीन में। तो सूर्य देवता का प्रतीक होता है काला मुर्गा और धरती माता। तो सूर्य देव और का सॉरी धरती माता दोनों का प्रतीकात्मक सही में नहीं कर देंगे, कैसे करोगे? प्रकट कर दोगे क्या? तपस्या करोगे? नहीं होगा। प्रतीकात्मक रूप से अगर विवाह कराएंगे तो उसी विवाह को हम लोग क्या बोलते हैं, उसी पर्व को हम लोग क्या बोलते हैं? सरहुल पर्व। क्लियर जी, आपको याद रखना है ये। क्लियर, आगे बढ़े क्या? तो आपके लिए आंसर था कौन सा? बी। अगला प्रश्न चल रहे हैं। अगले प्रश्न में हमारे लिए क्या लिखा है? कर्मा लोक पर्व किस <clears throat> माह में मनाया जाता है? देखिए कर्मा ये आपके लिए क्या है जी? तीन अक्षर का है क्या? तो आपको लिए याद रखना है तीन अक्षर का है, तो आपको छठवां महीना याद रखना है, इससे मल्टीप्लाई कर। छठवां महीना हमारे लिए क्या होता है? चैत बैसाख, उसके बाद क्या आता है? जेठ, उसके बाद क्या आता है? आषाढ़, सावन, भादो। तो आपको <laughs> याद रखना है भादो, भादो में मनाया जाता है आपके लिए क्या? कर्मा। कर्मा से प्रश्न बहुत सारे बनेंगे। क्लियर। सबसे पहले तो बोलेंगे किस माह में मनाया जाता है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा आपके लिए? भादो। आपको पूछेगा कौन कौन सी जनजाति मनाती है, तो हम क्या बोले थे? हर कर्म अपना करेंगे ऐ वतन तेरे लिए। तो हम अब एक कंसेप्ट बदल गया, क्या बोले? हर कर्म अपना करेंगे ऐ बीबी जी तेरे लिए। तो आपको याद रखना बीबी जी तेरे मतलब क्या लिख रहा है? फॉर you, तेरे लिए। तो आपको याद रखना है क्या? बैगा, आपको याद रखना है बिरहोर, आपको याद रखना है गोड़, और आपको याद रखना है उरांव। तो हर कर्म अपना करेंगे ऐ बीबी जी तेरे लिए, तो आपको याद रखना है क्या? बैगा, बिरहोर, गोंड और उरांव। लेकिन आपको मुख्य रूप से पूछता है ना, तो आपको याद रखना है मुख्य रूप से उरांव जनजाति द्वारा मनाया जाता है। ये पेपर में बार बार पूछता है कि मुख्य रूप से कौन मनाता है, ये भी मनाता है, ये भी मनाता है, ये भी मनाता है, ये भी मना, लेकिन मुख्य रूप से केवल उरांव जनजाति के द्वारा मनाया जाता है। क्लियर जी। कब से कब, आप देखो <clears throat> कब से कब, तो कब से कब मनाया जाता है? आप खेत को बोओगे तो खेत के बुआई के बाद और कटाई के पूर्व, खेत को बो दिए और आपको काटना है ना, तो बोने के बाद कटाई के बीच में जो जगह बचता है, जो टाइम बचता है, उसी टाइम पे आपके लिए एक लोक पर्व उरांव जनजाति के द्वारा मनाया जाता है, बैगा बिरहोर या गोड़ जाति के द्वारा मनाया जाता है, जनजाति के द्वारा मनाया जाता है। इसी लोक पर्व को क्या बोलते हैं? कर्म। इसमें पूजा किसकी होती है? करम सेनी। करम के देवता होता है कम कर करम सेनी, तो करम सेनी की पूजा होती है। याद रखना किसके लिए किया जाता है? फसल बो रहे हैं भाई, तो आपको याद रखना अच्छे फसल की कामना के लिए। आपको एक प्रश्न और पूछ सकता है, जैसे हम लोग को बोलते हैं ना, साहू कमाहू नहीं काला खाहू, सेम टू सेम कि श्रम की सेवा, श्रम की सेवा किस लोक पर्व में, किस जन सॉरी किस जनजाति पर्व में आपको बताया जाता है? तो यही है भाई श्रम की सेवा, या फिर जो श्रम का महत्व है वो इसी लोक पर्व में आपके लिए क्या किया जाता है, बताया जाता है। तो आपको याद रखना एक लोक पर्व जिसे हम क्या बोल रहे हैं, कर्मा, याद रखना आपके लिए उरांव। क्लियर? आगे बढ़ेगा <clears throat> अगला ये है भाई कर्मा, आप देख लोगे, आपको गूगल में दिखाएगा, इसमें बहुत ज्यादा दिखाने का नहीं है। अच्छा एक काम कर सकते हैं, मैं जब भी आपको जनजाति वाला मेरा आप वीडियो देखोगे, अगर आपके पास ऐसे कोई क्लिप्स होंगे कि सर ये आपके लिए काम के हो सकते हैं, ताकि जब मैं अगला वीडियो बनाऊं तो उसको अगर डालना होगा तो मैं आपका नाम भी मेंशन कर सकता हूं, लेकिन आपको नीचे में एक काम करना पड़ेगा, उसमें नीचे में लिखना पड़ेगा सर ये फलाना है, मैं फोटो देख के नहीं जान सकता भाई, मैं रायपुर का हूँ। तो आप अगर कहाँ से बिलोंग करते हो, सरगुजा से आप बिलोंग करते हो, बस्तर से, तो आपके लिए जनजाति में बहुत सारे डेटा आपके पास होंगे, तो अगर आप डिटेल भी नीचे डाल देंगे कमेंट बॉक्स में चल जाएगा, हम वहां से कर लेंगे। क्लियर जी? आपको धन्यवाद पहली से अगर आप करते हैं तो ठीक है। बोल रहा है राज्य के किस जनजाति पर्व में तुपकी चलाया जाता है। सबसे पहली तो आप देखो कि तुपकी होता क्या है, ये होता है क्या तुपकी। अगर आप बस्तर अंचल से संबंधित होगे, बस्तर संभाग से संबंधित होगे, तो आपको ये चीज दिखाई दे रहा होगा। देखो भाई, इसको बोलते हैं तुपकी, ये आपके लिए तुपकी बनाया जाता है। क्लियर जी? ये है आपके लिए तुपकी, तुपकी का मेकिंग ऐसा होता है, और ये है आपके लिए जब आपके हाथ में आ जाएगा तब तुपकी। और ये तुपकी <clears throat> basically जैसे हम लोग क्या करते हैं गार्डन के बाहर में क्या करते हैं जी, वो लेते हैं, आप देखोगे फल ली हो गया कोई भी चीज, तो आपको क्या करता है पुड़िया बना के देता है, जैसे ऐसा, जैसे आपके लिए कागज है तो आप कागज को लोगे और आपको क्या कर देगा, गोल कर देगा वैसा। तो देख रहे हो ये आपके लिए ऐसे शंकुनुमा कोणनुमा आपके लिए क्या बन जाएगा आकृति। तो ऐसा आपके लिए आकृति होता है। तो एक साइड ऐसे, ये फूल को बोलते हैं मलकागिनी, मलकागिनी, मलकागिनी का फल होता है भाई। मलकागिनी का फल एक साइड से डालेंगे और मुंह से क्या करते हैं, एक साइड से फूकेंगे और इधर से थ्रो करते हैं, मारते हैं, नेता लगाते हैं, निशाना लगाते हैं। ये है मलकागिनी का फूल। अब इसका पूरा स्टोरी सुनो कि गोंचा पर्व आपके लिए होता क्या चीज है। क्लियर जी। ये जो गोंचा पर्व है, जब हम लोग रजुतिया मनाए थे क्या, अब रजुतिया कब मनाए थे आप मेरे कमेंट बॉक्स में यहीं आप पोस्ट करेंगे वीडियो को, और ईमानदारी से अगर मेरा पिछला वीडियो देखें जिसमें मैं एकदम जोर से चिल्ला चिल्ला के बोला हूं कि रजुतिया कब मनाते हैं, रजुतिया कब मनाते हैं, सी बी जेड। उसके बाद क्या आता है, आषाढ़। कब आप शुक्ल पक्ष, दूसरा पक्ष, द्वितीया, दूसरे दिन मनाते थे क्या? तो आपको जिस दिन हम लोग क्या मनाते हैं, रजुतिया मनाते हैं, उसी दिन यहाँ क्या मनाया जाता है, गोंचा पर्व। आपको थोड़ा इतिहास बता देता हूं कि जो गोंचा पर्व है ये पेपर में नहीं आएगा, जो पेपर में आएगा मैं बताऊंगा। गोंचा पर्व कौन प्रारंभ करवाया, <coughs> ये करवाया था कौन, पुरुषोत्तम देव। पुरुषोत्तम देव नाम के काकती वंशीय शासक हैं, सॉरी एक शासक थे, इन्होंने ही बस्तर दशहरा और इन्होंने ही क्या गोंचा पर्व का शुरुआत करवाया था। क्लियर जी। तो आपको याद रखना है पुरुषोत्तम देव जी। क्लियर। आगे बढ़े, ये कितने दिन का है ये आपको पूछ सकता है, तो आपको याद रखना दस दिनों का पर्व है। और जो पूरे दिन क्या करते हैं, संपूर्ण बस्तर में क्या करते हैं जी, रथ यात्रा निकालते हैं। ठीक है जी। और दसवें दिन, ये आपको पूछता है कितने दिन में, दसवें दिन में एक दूसरे के ऊपर क्या चलाते हैं, तुपकी, तुपकी चलाते हैं, तुपकी चलाते हैं ना। इसका भी आपके लिए कंसेप्ट है, तो आपको तुपकी याद रखना है भाई। <coughs> ये तुपकी, ये जो तुपकी होता है बेसिकली, जैसे हम लोग बोलते हैं ना आपके लिए क्या छप्पन तोपों की सलामी देते हैं करके, तो ये हमारे जो आराध्य देवता है उनके प्रति हमारा कृतज्ञता होता है, उसी का हम लोग क्या करते हैं, तुपकी चलाते हैं। क्लियर जी। आगे बढ़े क्या, अगला प्रश्न है आपके लिए कौन सा, अच्छा इसमें और कुछ है क्या, इसके ऊपर थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। भीमा यात्रा, ये आपको याद रखना है क्या, भीमा यात्रा। तो भीमा यात्रा कब मनाया जाता है आपके लिए, जेठ माह में। ठीक है जी। ये जेठ हम लोग तीसरा में कुछ नहीं मनाते, इन लोग जेठ माह में मनाते हैं। इसमें क्या होता है, आपके पास देवता होते हैं कौन, भीमा देव। तो भीमा देव का पूजा किया जाता है। और आपको एक प्रश्न पूछता है, वो प्रश्न बता रहा हूं आपको, पूछेगा इसी में कि मेचका मेचकी। अबे क्या होता है भाई मेचका मेचकी बताओ मेरे, जो मेंढक होता है उसी को बोलते हैं मेचका और उसी को बोलते हैं मेचकी। तो आपको याद रखना मेचका मेचकी, ये मेल है भाई और ये फीमेल है, ठीक है, मेंढक का। तो मेचका मेचकी विवाह कब किया जाता है बस्तर अंचल में? आपको याद रखना भीमा जात्रा पर्व के दौरान। क्लियर जी। अमुंस तिहार, तो मैं मुसवा करके याद रख लिया, मुंस मतलब मुसवा होता है ना, तो हम लोग क्या मनाते हैं? सावन अमावस्या। तो आपको याद रखना सावन अमावस्या में हम लोग क्या मनाते हैं? हरेली। तो इन लोग क्या मनाते हैं? अमुंस तिहार। तो आपको पूछा जाएगा कि अमुंस तिहार कब मनाते हैं, कब मनाते हैं भाई? सावन अमावस्या। थोड़ा सा अगर इसको डिटेलिंग करें तो सावन अमावस्या में जब हम लोग हरेली करते हैं तब क्या करते थे? हरेली मनाते थे, कृषि उपकरण की पूजा करते थे। इसमें क्या होता है भाई आपके लिए कृषि उपकरण में, और कृषि में और कौन हमारा हेल्प करता है? पशु। तो आपको बोलेगा पशुधन की पूजा कब करते हैं, तो पशुधन की पूजा करते हैं कब? अमुंस तिहार में। इसी में बोलता है रसना एवं सतावरी, ये दो ठो क्या होते हैं? वृक्ष होते हैं, पौधे होते हैं, इनका महत्व होता है। तो आपको पूछेगा रसना और सतावरी जो आपके क्या होते हैं? वृक्ष होता है, इसका महत्व किस त्योहार में होता है? आपको याद रखना अमुंस तिहार। गो, गोंचा पर्वत बता चुका हूँ, बुच बिच फुटनी या माटी त्योहार, इससे भी आपको प्रश्न पूछता है ये कब मनाया जाता है भाई? ये मनाया जाता है आपके लिए चैत्र माह में। ठीक है भाई। अब इसमें क्या करते हैं, ये माटी वर्ड आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और बीज कहाँ से फूटेगा जी? मिट्टी से ही फूटेगा ना। तो आपको पूछता है कि किस माह मनाते हैं? चैत्र माह में। पूछता है किसकी पूजा की जाती है? पृथ्वी माता की। और अगर आप ग्रंथ अकादमी में पढ़ोगे तो वो बोलता है मिट्टी के वास्तविक स्वरूप की पूजा की जाती है। मिट्टी के वास्तविक, माटी मतलब क्या हो रहा है? मिट्टी, और मिट्टी मतलब हमारे लिए क्या हुई? पृथ्वी माता। क्लियर जी। तो आपको हर प्रश्न अपने आप में, हर ऑप्शन क्या होता है अपने आप में प्रश्न होता है। आप चीजों को ऐसे धीरे धीरे पढ़ते जाएंगे तो धीरे धीरे बढ़ते जाएंगे। क्लियर। आगे बढ़े, क्या बताया था क्या इसमें आंसर? राज्य में किस जनजाति के द्वारा तुपकी चलाया जाता है, किस पर्व में? तो आपको याद रखना है गोंचा पर्व में। क्लियर जी। आगे बढ़े क्या, अगला याद रखना है हमको, ये आपको बता दिया था ना। <clears throat> अगला लौह शिल्प कला आयस, हाँ लौह शिल्प कला या लोहा बनाने का कार्य किस जनजाति के द्वारा किया जाता है? पहला प्रश्न। दूसरा इसी को और पूछेगा, अयस्क को गलाकर लोहा बनाने का कार्य छत्तीसगढ़ के किस जनजाति के द्वारा किया जाता है? आप समझिए। <clears throat> अगरिया, अगरिया आपको सरिया टाइप नहीं लग रहा है?
सरिया मतलब लोहा का छड़ जी, उसी को बोलते हैं क्या सरिया, या टी एम टी फलाना टी एम टी ढेकाना टी एम टी। आपको याद रखना अगरिया सरिया, अगरिया सरिया जैसे हमारे साइड होता है लुहार, या उसी को बोलते हैं हम लोग लोहार। आप देख रहे हो इसमें क्या होता है, इन लोग परंपरागत में। अच्छा, इसमें आपको एक चीज बताता हूं, <clears throat> ये पूछ रहा है कि ये परंपरागत कार्य का आपका एक विषय है। जैसे मैं तेली हूँ, ठीक है, कोमल साहू लिखता हूं मैं, तो बोला जाता है कि हम लोग ते, तेल पेरने काम करते थे करके, ऐसा होता है ना। तो ये उनका परंपरागत कार्य है कि कौन सी जनजाति एक डिफाइंड आपका वर्क करता है, डिफाइंड प्रोफेशन में काम करता है, उसकी बात कर रहा है भाई, ठीक है। तो अगरिया जैसे हमारे में लोहार होते हैं, लोहा गलाने का काम करते हैं, तो इनके में जो अगरिया जनजाति होता है वो आपके लिए लोहा गलाने का काम करता है। क्लियर जी, आगे बढ़े क्या, देखो उसके बाद दिख रहा है ये आप क्या चीज है कमेंट में बताएंगे। ये किसका फूल है? ये बस्तर में जो सरगुजा <coughs> सरगुजा जिले में लोग रहते होंगे वो देखे होंगे अंबिकापुर के आसपास, ये होता है भाई खैर का वृक्ष, और खैर के वृक्ष से ही क्या निकालते हैं, कत्था। तो जो जनजाति निकालता है इसी जनजाति को बोलते हैं खैरवार। तो खैरवार जनजाति के द्वारा कत्था निकालने का काम किया जाता है। कत्था कहाँ से निकालता है? खैर के पेड़ से। क्लियर जी। आपको अगर पूछेगा राज्य का एकमात्र, या फिर राज्य में पूछेगा कि कत्था फैक्ट्री कहाँ है, कत्था फैक्ट्री, तो आपको कत्था फैक्ट्री कहाँ बताना है जी, सरगुजा में। क्लियर जी। तो आपको याद रखना है ये कहाँ से, तो खैर के वृक्ष से। किनके द्वारा? खैरवार जनजाति। आपको प्रश्न बहुत डीपर बन सकते हैं, मैं सब बता दे रहा हूं। क्लियर। आपको याद रखना है क्या, पारद। तो आंसर तो आपके लिए ये हो गया कि जो अगरिया होता है वही लोहे को गलाकर आपका क्या करता है, अपने जीवन यापन करता है। आपको याद रखना पारधी, तो प से याद रखना पारधी और प से याद रखना पक्षी, लेकिन ये पक्षी का शिकार करते हैं और इसमें भी एक कलर डिफाइंड, अगर काला कलर का, काले रंग का अगर पक्षी का शिकार करते हैं तभी उसी क्या बोलते हैं, पारधी। आप देखो ये चीज आप देखे होगे लेकिन आप जानते नहीं, ये चीज देखे हो ना, हम लोग इसी को नहीं बोल देते हैं का ये मन आए शिकारी मन, तो जो शिकारी मन बोलते हैं ना वही होता है आपके लिए कौन सा, पारधी जनजाति के लोग। आपको एक बार और डीपर पूछा है, पारधी जो है पारद वर्ड से बना है, पारद। अभी पारद का आपको मीनिंग पूछा है, पारद का मतलब होता है शिकार।
शिकार करना, लेकिन वो कौन से? काले रंग का पक्षी। जैसे आप देखे होगे अगर आप नेशनल हाईवे में चलते होगे तो आपको बटेर मिलता है, तो अगर काला काला रंग का अगर पक्षियों को अगर कोई बेचते हुए जनजाति मिलेगा तो आप उस जनजाति को समझ लेना, वही जनजाति आपके लिए क्या होगा, पारधी जनजाति। क्लियर। आगे चले क्या, कोरकू। तो जैसे हम लोग क्या खोलते हैं, खेलते हैं खो खो, तो आपको याद रखना COCO, तो COCO, खो से याद रखना खोदने का काम करते हैं। किसको खोदने का काम करते हैं भाई? जमीन को। तो आपको याद रखना जमीन खोदने का कार्य एक जनजाति के द्वारा किया जाता है, इसी जनजाति को क्या बोलते हैं? कोरकू जनजाति। क्लियर जी। आगे बढ़े क्या, अगला याद रखना है हमको क्या, <clears throat> अगला देखिए जी, बांस शिल्प कला में पारंगत जनजाति कौन सी है? पहला लिखा है कमार, दूसरा लिखा है धनवार, तीसरा लिखा है बिरहोर, चौथा लिखा है उपरोक्त सही। इसमें आंसर आएगा डी। ये जो तीनों के तीनों हैं बांस शिल्प के लिए, बांस शिल्प के लिए क्या है, बहुत फेमस है पूरे छत्तीसगढ़ में। और बांस शिल्प का मतलब क्या होता है, कुछ भी बना, वो टोकनी बनाए, वो चरिया बनाए, कुछ भी बनाए, अगर वो बांस से निर्मित है तो उसको बोला जाता है बांस शिल्प। क्लियर जी। और दूसरा होता है, इसी में एक और प्रश्न पूछेगा, बांस के बर्तन, ये दोनों अलग अलग है भाई। बांस के बर्तन अगर कौन सी जनजाति बनाती है करके पूछेगा, तब आपको बताना है क्या, कंडरा। ये जो कंडरा जनजाति होता है वो बनाता है भाई आपके लिए क्या, बांस के बर्तन। प्रश्न ये भी पूछा हुआ है, प्रश्न ये भी पूछा हुआ है, अगर मान लो ऑप्शन में दिया कंडरा, कमार, धनवार, बिरहोर, उसके बाद आपको एक और ऑप्शन देता है उपरोक्त में सभी, सब के सब आंसर मारना भाई। अगर क्या बन रहा है, बांस के बर्तन बन रहा है, बांस के शिल्प बन रहा है, अगर ये दोनों प्रश्न अलग अलग टाइम में पूछा है, अगर दोनों एक साथ देगा तो आपको ऑप्शन सब ले लेना, कोई दिक्कत नहीं, बांस से ही बन रहा है। क्लियर जी, आंसर लिया हुआ है इसलिए बता रहा हूं आपको, ठीक, कंफ्यूज नहीं होना है, सर फलाना में ये पढ़े थे, ढिकाना में ये पढ़े थे। क्लियर। आगे पढ़ रहा है, चिवड़ा या पोहा निर्माण का परंपरागत कार्य कौन सी जनजाति करती है? अब भैया पोहा या चिवड़ा खाने की चीज है, और जो हलवा, हलवा से याद रखना आपको, हलवा, और हलवा भी तो खाने का चीज है, तो चाहे पूछे आपको हलवा, चिवड़ा, पोहा, ये सब का निर्माण का परंपरागत कार्य <coughs> छत्तीसगढ़ की एक जनजाति के द्वारा किया जाता है, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, हलवा जनजाति। क्लियर जी। याद रखना आपको पारधी, तो पारधी क्या करता है, क्या बताए थे जी, काले पक्षी का शिकार बताए थे ना, तो आपको याद रखना काले पक्षी का शिकार करते हैं। आपको याद रखना गोंड, गोंड लोग मुख्य रूप से क्या काम करते हैं भाई, जमींदार होते हैं। पिछले वीडियो में बताया था कि नहीं बताया था, जमींदार होते हैं। और सर्वश्रेष्ठ आपके जो गोंड होते हैं वो कौन होते हैं? राज गोंड लोग होते हैं। और ये जो गोंड होते हैं वो पूरे छत्तीसगढ़ की टोटल पॉपुलेशन का लगभग पचास प्रतिशत, अगर हमारे यहाँ राज्य में लगभग अठहत्तर लाख जनजाति है उसका भी आधा मतलब लगभग उनतीस लाख केवल क्या है, गोंड है भाई। तो आपको याद रखना गोंड सर्वाधिक इनकी क्या है, आबादी है। प्रश्न ये भी पूछता है तो सर्वाधिक जनसंख्या है भाई किनका, गोंड का, तो आपको याद रखना। <clears throat> उसके बाद पूछ रहा है कंवर। कंवर आप समझे, अब मैं कोई बाहुबली तो हूं नहीं, मान लो मैं निकला मेरे कोई पीठ पाट दिया और उसमें आप लोग आ गए कि हाँ हमको कोमल सर पढ़ाता है, तो आप मेरे क्या करोगे, कवर करोगे, मतलब आप मेरे लिए क्या काम किए, सेना का। तो आपको याद रखना ये जो कंवर जनजाति होता है ये सैनिक का काम करती है या सेना का काम करती है। क्लियर जी, याद रखना आपको ये चारों के चारों प्रश्न पूछे हुए हैं। क्लियर, आगे बढ़े क्या, अगला याद रखना है हमको। अगला पूछ रहा है सल्फी किस जनजाति का पेय पदार्थ है। जैसे पीना खाना वाला आया होगा, एक दो जन के मन में ना लड्डू फूटा होगा, सर पियाबे का, अब मैं पिया हूं तो भैया तुम्हार मन के श्रद्धा भक्ति है। संविधान में लिखा है कि भारत के हर आदमी क्या स्वतंत्र है, अपने पैसा लेना है और अपने पैसा में पीना है। अब ये क्या क्या चीज है आप देखे होगे, <coughs> ये देखे होगे आप भाई, बस्तर वाले लोग होंगे तो एकदम आसानी से देखे होंगे। मैं बस्तर घूमने गया था तब देखा था, तो उधर एक फोटो ला लिया हूँ, मैं नहीं पिया था भैया, बता दे रहा हूँ, सर पीते हैं ऐसे मत समझना। क्लियर, आपको याद रखना सल्फी, तो आपको <coughs> याद रखना सल्फी जो है मुड़िया भी पीता है और माड़िया भी पीता है। क्लियर जी, तो आपको याद रखना मुड़िया और माड़िया जो जनजाति है उसके द्वारा सल्फी को पिया जाता है। क्लियर, अगला याद रखना बैगा, तो जैसे बैगा लोग क्या छूते हैं, नाड़ी, तो आपको याद रखना नाड़ी, आपको याद रखना ताड़ी। तो आपको याद रखना है जो ताड़ी पेय पदार्थ होता है वो किसके द्वारा पिया जाता है, बैगा के द्वारा। ये भी प्रश्न पूछा हुआ है, आपको पूछेगा गोंड। ये जो गोंड जनजाति होता है वो क्या पीता है करके आप आप समझो। अभी तो जैसे <coughs> आपके घर किससे बनाते हैं खाना मेरे को नहीं पता, जैसे मैक्सिमम लोग जो ज़्यादा डेवलप हो गए उन लोग क्या करते हैं अपने घर में कुकर से खाना बना दिए, क्यों, उसमें ज़्यादा तामझाम नहीं, सीटी मारो खत्म। लेकिन अगर आप घर में परंपरागत रूप से देखोगे तो हम लोग क्या बोलते हैं, बांगा। बांगा जो चूल्हा के पास में क्या किया जाता था, चावल पहले बनाया जाता था और जब पहली रखते थे तो आदमी अंधरा होता है, गया टपाक से और पैर में पड़ा हो क्या हो गया, गिर गया। और हम लोग कई बार बचपन में मार खाए होगे, आप भी मार खाए होगे। तो आपको याद रखना गुण, तो आपको याद रखना पेज।
चावल से मैं बना, बताया कि आपको कि चावल को रख देते थे तो जो चावल का माड़ गिरता है उसको क्या बोलते हैं? पेज। तो आपको याद रखना जो पेज आपके लिए पेय पदार्थ पिया जाता है वो किसके द्वारा पिया जाता है? गोंड जनजाति। अब पूछेगा बस्तर की समस्त जनजातियों के द्वारा कौन सा पेय पदार्थ पिया जाता है? आपको याद रखना है लांदा। क्लियर जी? तो आपको याद रखना है बस्तर की समस्त जनजातियों के द्वारा लांदा जो आपका पेय पदार्थ होता है उसका क्या किया जाता है? सेवन किया जाता है। क्लियर जी? आगे चले क्या अगला याद रखना है हमको, ये चीज तो आप देख लिए। क्लियर? आपको याद रखना है क्या कि मुड़िया जनजाति में घोटुल के आराध्य देव कौन माने जाते हैं। क्लियर? यहां से आपको चार प्रश्न बनेंगे और चारों चारों प्रश्न आपको पूछा हुआ है। क्लियर? तो आपके लिए मुड़िया जनजाति याद रखना है। आपको मैं लास्ट वीडियो में एक चीज बताया था कि जो मुड़िया जनजाति होता है सांस्कृतिक रूप से सबसे ज्यादा क्या होता है जी, ये एकदम सबल होता है, प्रबल होता है, ये बताया था ना। आपको याद रखना लिंगोपेन या लिंगोदेव, तो ये हाँ ये घोटुल के आराध्य देवता होते हैं। क्लियर जी? ये बूढ़ा देव भी पूछा है आपको, अंगा देव भी पूछा है, तो आपको याद रखना है बूढ़ा देव। बूढ़ा देव क्या होता है आपके लिए? कोंडा गांव के, कोंडा गांव के आराध्य देवता माने जाते हैं। तो आपको ये प्रश्न भी पूछा है, कोंडा गांव के आराध्य देव हैं। उसके बाद आपको पूछेगा अंगा देव। आप जानते हो मुड़िया जनजाति के द्वारा क्या किया जाता है जी? हाँ, और ये मुड़िया, ये भी मुड़िया जनजाति का है ना, मुड़िया जनजाति का कोंडा गांव में आराध्य देव, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? बूढ़ा देव के नाम से। आपको याद रखना अंगा देव। मुड़िया जो जनजाति है ना, मुड़िया जनजाति में अगर नारायणपुर मड़ई मेला होता है, तो जो नारायणपुर मड़ई मेला होता है उसका आयोजन किनके द्वारा किया जाता है? मुड़िया जनजाति। ये भी प्रश्न पूछता है। और अगर मुड़िया जनजाति के द्वारा नारायणपुर मड़ई मेला का आयोजन करते हैं तब उसमें जो देवता होते हैं उस देवता का नाम क्या है आपके लिए? अंगादेव। आपको याद रखना करम से नहीं, मैं आपको बता चुका हूं कर्मा, जब अपन क्या करते हैं, कर्मा नृत्य करते हैं, कर्मा पर्व मनाते हैं, तब इसी में जो देवता होते हैं उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? करम सेनी। क्लियर जी? मैं कोशिश किया हूं भाई जितना आपके अभी के लिए जो पेपर के लिए, अभी के पेपर के लिए जो विशेषांक आपका एक सीरीज चल रहा है उसके लिए जितना जनजाति में कवर कर पाऊं मैं किया हूं, और जितना चीजों को मैं आसान बना सकता था मैं बनाया हूं। क्लियर जी? तो मैं कोशिश करूंगा कि आप चीजों को बहुत बेहतर तरीके से पढ़ते रहेंगे और निरंतर दिन ब दिन बढ़ते रहेंगे। क्लियर जी? तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।